हेलो डियर स्टूडेंट्स, करते हैं WORKSHEET नंबर थ्री Science की सेवन्थ क्लास की WORKSHEET English MediumDIRECTORATE of EDUCATION में तेईस सितंबर की WORKSHEET है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो गति वाला चल रहा है। आज हम जानेंगे कि स्पीड कैसे मेज़र करते हैं। ठीक है, मोशन का चैप्टर है ये। तो चलिए जानेंगे कि स्पीड कैसे मेज़र की जा सकती है। तो सबसे पहले आज आपको WORKSHEET में दिखाई देगा एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। इसको हमने बच्चों अच्छे से याद कर लेना है कि जो स्पीड है उसको निकाला जाता है डिस्टेंस अपॉन टाइम करके। अब स्पीड जो है वो होती है चाल और डिस्टेंस होती है पूरा जो जितना भी ट्रैवल किया और टाइम तो आपको पता ही है। ठीक है, तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है ये तो आपको एक एक्सप्लेनेशन दी हुई है कि while going for a school picnic Sonia decided to note the distance covered by the bus but she did not know how to calculate it. अब सोनिया जो है वो अपने स्कूल पिकनिक पर गई और वो चाहती थी कि मैं पूरा डिस्टेंस ना ट्रैवल जितना हमने किया उसको मैं मेज़र कर लूँ। हम यहाँ से स्कूल से पिकनिक स्पॉट तक कितनी दूरी में पहुँचे, कितनी दूरी पर गए थे वो मैं कैलकुलेट करना चाहती थी, पर वो जानती नहीं थी कि मैं इसको कैसे कैलकुलेट करूँ। तो ऐसा कुछ आपके साथ भी होता होगा ना, तो आज हम वही तरीका सीखेंगे। तो इसके लिए बच्चों, once you know the speed of an object you can find the distance moved by it in a given time. तो बच्चों इसके लिए आप जान सकते हो कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड अगर जान लो, उसकी ऑब्जेक्ट की स्पीड अगर आप जान लो तो आप उसका डिस्टेंस कवर्ड जान सकते हो, उसने कितना डिस्टेंस कवर किया उस गिवन टाइम में। ठीक है, तो आपको बस स्पीड पता होनी चाहिए, तो डिस्टेंस आप निकाल सकते हो। वो फॉर्मूला जो हमने ऊपर यूज़ किया था ना बच्चों की स्पीड जो होता है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। मैं इसको कैपिटल डी कर लेती हूँ, तो डी हो गया डिस्टेंस और नीचे हो गया टाइम। तो यहीं से इसी फॉर्मूले से मैं डिस्टेंस भी निकाल सकती हूँ। डिस्टेंस को अगर मैं एक तरफ रखूँ तो ये जो स्पीड है और टाइम जो है वो दोनों क्या हो जाएंगे, गुणन हो जाएगा उनका, मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो डिस्टेंस होता है स्पीड मल्टीप्लाई बाय टाइम। ठीक है, तो ये फॉर्मूला हो गया डिस्टेंस के लिए, स्पीड के लिए हम सीख ही गए थे। अब आगे बात करते हैं, you can also find the time of an object would take to cover a distance while moving with a given speed. इसी तरीके से आप इसी फॉर्मूले से बच्चों टाइम भी निकाल सकते हो कि उस ऑब्जेक्ट को कितना टाइम लगा। कैसे निकालेंगे, वो डिस्टेंस अपॉन स्पीड हो जाएगा। इसको आप एक ही फॉर्मूले से निकाल सकते हो तीनों चीज़ों के लिए। इस फॉर्मूले में मैं आपको बता दूं, इस फॉर्मूले में आपको तीन चीज़ें मिल रही होंगी, टाइम टेकन, डिस्टेंस और स्पीड। आपको जो सा चाहिए आप उसका फॉर्मूला यहाँ से निकाल सकते हो। सपोज़ आपको यहाँ से डिस्टेंस चाहिए, आपको ये फॉर्मूला याद कर लीजिए। तो डिस्टेंस निकालने के लिए यहाँ से मैं क्या करूँगी, स्पीड को इधर सेंड कर दूँगी, तो टाइम टेकन के साथ में स्पीड क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा इधर आकर, तो मुझे मिल गया डिस्टेंस का फॉर्मूला। अगर मुझे स्पीड का चाहिए तो मैं स्पीड का भी यहाँ से निकाल सकती हूँ। स्पीड को मैं अलग रखती हूँ यहाँ पे, स्पीड को मैंने यहाँ पहुँचा दिया और टाइम को मैं इधर पहुँचा देती हूँ, तो टाइम हो गया नीचे, तो स्पीड क्या हो गया, डिस्टेंस, और टाइम आ गया उसके नीचे, ठीक है। तो ये था फॉर्मूला। तो आप स्पीड वाला फॉर्मूला एक याद करिए और बाकी दोनों का फॉर्मूला आप इजीली यहाँ से निकाल सकते हो। You might have seen a meter fitted on the top of a scooter. आपने कभी कभी देखा होगा कि स्कूटर या मोटरसाइकिल के ऊपर बिल्कुल जो शुरुआत में वहाँ पे आपने देखा होगा एक मीटर लगा होता है। तो similarly the meters can be seen on the dashboards of car, buses and other vehicles also. तो ऐसे ही मीटर्स जो हैं आपने देखे होंगे कि कार, बसेज और अदर व्हीकल्स के बाहर भी डैशबोर्ड पर भी मिलते हैं, ठीक है, मीटर ज़रूर लगाए जाते हैं। That one of the meter has kilometre per hour written at the corner. उसके एक कॉर्नर पर, जैसे कि इस पिक्चर में हम देखते हैं, इस पिक्चर में आपको दिखाई देगा कि यहाँ किलोमीटर पर आवर लिखा हुआ है और this is called the speedometer. तो ये जो मीटर है बच्चों, ये मीटर क्या कहलाता है, किलोमीटर पर आवर वाला, ये स्पीडोमीटर कहलाता है। स्पीडोमीटर की मतलब क्या है कि ये स्पीड का मीटर है, ये स्पीड को मेज़र करेगा। It records the speed directly in kilometre per hour. जो किलोमीटर पर आवर है वो उसकी स्पीड की यूनिट है कि स्पीड को वो कैसे मेज़र करेगा, वो किलोमीटर पर आवर में मेज़र करता है स्पीड को। तो जहाँ मीटर के नीचे यहाँ किलोमीटर पर आवर लिखा होगा वहाँ आप समझ लेना ये स्पीडोमीटर है, ठीक है। तो अगली बात क्या दी है, हाँ, there is also another meter that measures the distance moved by the vehicle. फिर वहाँ पे एक और मीटर भी दिया होता है, वो मीटर क्या करता है, वो distance travel by the vehicle वो काउंट करता है कि ये जो व्हीकल है, ये जो कार है, वो कितनी दूरी तक जा चुकी है, कितनी दूरी इसने ट्रैवल कर चुकी है, ठीक है। This is, this meter is known as an odometer. तो इस वाले मीटर को हम क्या बोलते हैं, इसको हम ओडोमीटर बोलते हैं, जो डिस्टेंस कवर्ड करता है, डिस्टेंस का हमारा पूरा रिकॉर्ड रखता है कि ये गाड़ी जो है वो कितने किलोमीटर आना जाना ये कर चुकी है, ठीक है। और जो स्पीड बताता है उसको हम बोलते हैं स्पीडोमीटर। क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। An instrument which measures the distance covered by moving vehicle is known as. तो वो वाला इंस्ट्रूमेंट जो क्या करता है, डिस्टेंस कवर्ड को मापता है कि व्हीकल के द्वारा कितना डिस्टेंस चला गया है उसको मापता है, वो क्या कहलाता है, अभी हमने पढ़ा, उसको बोलते हैं बच्चों ओडोमीटर, ठीक है। Speedometer records the speed in, तो स्पीडोमीटर स्पीड काउंट करता है, स्पीड का रिकॉर्ड रखता है और स्पीड को वो किसमें मेज़र करता है, वो किलोमीटर पर आवर में मेज़र करता है। किलोमीटर पर आवर का मतलब मैं आपको बता दूँ कि एक घंटे में, एक घंटे में वन आवर मतलब एक घंटे में उस व्हीकल ने कितने किलोमीटर चले हैं, कितने किलोमीटर की दूरी तय की है, वो उसकी स्पीड कहलाती है।
अगला जो प्रश्न है distance covered is equals to dash into time. तो डिस्टेंस कवर्ड अगर हमें निकालना है तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, स्पीड इंटू टाइम, ये होगा फॉर्मूला। जैसे हमने बात की थी कि हम तीनों फॉर्मूले जो हैं डिस्टेंस, टाइम और स्पीड का अलग अलग फॉर्मूला एक ही फॉर्मूले से हम याद करके निकाल सकते हैं। फोर्थ जो है time is equals to distance upon speed. यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन नहीं है, यहाँ पर इसके डिवाइडेड में आएगा स्पीड। तो ये आपकी WORKSHEET है, इसके आंसर्स को अच्छे से करिए, इसके नोट्स भी बना लीजिएगा ज़रूर, ठीक है। पूरा जो WORKSHEET में आपको मटेरियल दिया गया है उसे समझकर उसको अपनी नोटबुक में नोट करिए और आंसर्स करके अपने मैम को सबमिट करिए। बच्चों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट WORKSHEET की वीडियो में। Thanks for watching.